जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, हर माह में दो चतुर्थी तिथि आती हैं, एक शुक्ल पक्ष में जिसे विनायकी चतुर्थी कहते हैं, तो वहीं दूसरी कृष्ण पक्ष में जिसे संकष्टी चतुर्थी कहते हैं। लेकिन इन सभी में माघ मास में पड़ने वाली संकष्टी चतुर्थी का विशेष महत्व है, जिसे सकट चौथ, संकटा चौथ, माघी चौथ या तिलकुट चौथ के नाम से भी जानते हैं। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताएंगे कि साल 2024 में सकट चौथ का व्रत कब रखा जाएगा, 29 जनवरी को या 30 जनवरी को, व्रत रखने की सही तारीख क्या रहेगी। साथ ही आपको पूजा करने का शुभ मुहूर्त और चांद निकलने का सही समय भी बताऊंगी। इसके अलावा सकट चौथ की संपूर्ण पूजा विधि क्या है, इसकी भी जानकारी दूंगी। साथ ही आपके कुछ सवालों के जवाब भी दूंगी, जैसे कि सकट चौथ वाले दिन नहाए खाए कब करें, बाल किस दिन धोएं, या कुछ लोग जानना चाहते हैं कि इस साल पहली बार व्रत रख सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि सकट चौथ का व्रत किस दिन रखा जाएगा। दोस्तों, इस साल चतुर्थी तिथि की शुरुआत 29 जनवरी 2024 की सुबह छः बजकर दस मिनट पर हो रही है और चतुर्थी तिथि की समाप्ति 30 जनवरी 2024 की सुबह आठ बजकर चौवन मिनट पर रहेगी। तो इस हिसाब से इस साल सकट चौथ का व्रत 29 जनवरी 2024 दिन सोमवार को रखा जाएगा। और बात करें पूजा के शुभ मुहूर्त की, तो दोस्तों इस बार सुबह के समय दो पूजा के शुभ मुहूर्त हैं, जिसमें से पहला मुहूर्त सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा और दूसरा मुहूर्त सुबह नौ बजकर चौवन मिनट से लेकर सुबह ग्यारह बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। और शाम को पूजा का शुभ मुहूर्त शाम चार बजकर सैंतीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। और दोस्तों, इस दिन राहु काल का समय सुबह आठ बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट तक रहने वाला है। तो आप इस समय भूल कर भी सकट चौथ की पूजा ना करें। और बात करें चंद्रोदय के समय की, तो दोस्तों 29 जनवरी को चंद्रोदय का समय रात नौ बजकर दस मिनट पर रहेगा। और बात करें व्रत पारण के समय की, तो व्रत का पारण 29 जनवरी की रात चंद्रोदय होने पर चंद्रमा को अर्घ देने और पूजा करने के बाद किया जाएगा।
यानी 29 जनवरी को रात नौ बजकर दस मिनट के बाद आप चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पारण कर सकते हैं। ये जो लोग अगले दिन सुबह व्रत खोलते हैं तो उनके लिए बता दूं कि जो लोग व्रत का पारण अगले दिन सुबह करते हैं तो वह लोग 30 जनवरी को सुबह आठ बजकर चौवन मिनट तक अपना व्रत खोल लें, यही श्रेष्ठ रहेगा। चलिए अब जान लेते हैं कि इस साल नहाए खाए कब किया जाएगा और बाल किस दिन धोए जाएंगे। तो दोस्तों, बाल आप एक दिन पहले यानी रविवार को धो लेंगे। इसी दिन आप नहाए खाए करेंगी। ध्यान रखें कि बाल धोने के बाद आप प्याज लहसुन से बना खाना ना खाएं, बल्कि सात्विक भोजन ही ग्रहण करें। साथ ही पूर्णतः ब्रह्मचर्य का पालन भी अनिवार्य होगा। और अब जान लेते हैं कि इस साल पहली बार सकट चौथ का व्रत उठाएं या नहीं। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि इस साल सावन में अधिक मास यानी पुरुषोत्तम मास पड़ा था। तो जो लोग अधिक मास या पुरुषोत्तम मास का विचार करते हैं तो वह इस साल नए व्रत की शुरुआत ना करें। लेकिन जिनके यहाँ अधिक मास या पुरुषोत्तम मास नहीं माना जाता है तो वे चाहें तो इस साल से ही नए व्रत की शुरुआत कर सकते हैं। एक बार आप अपने परिवार के बड़े लोगों से ज़रूर पूछ लें। चलिए अब बात करते हैं सकट चौथ की पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, सकट चौथ वाले दिन भगवान गणेश जी के साथ साथ चंद्रदेव की पूजा भी की जाती है। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रखती हैं। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करने के बाद तारों की छांव में ही व्रत का प्रारंभ करते हुए निर्जल व्रत की शुरुआत की जाती है और व्रत का संकल्प लिया जाता है। इसके बाद गणेश जी की पूजा करें। फिर आप पूरा दिन अपने मन में गणेश जी का ध्यान और मंत्र जाप करते रहें और जब सूर्यास्त हो जाए तब पुनः स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर और गणेश जी की पूजा की तैयारी करें। सर्वप्रथम आप पूजा स्थल को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें और एक लकड़ी की चौकी पर लाल या पीले रंग का वस्त्र बिछा लें और भगवान गणेश जी की मूर्ति या फोटो स्थापित कर दें। अब इसके बाद आप कलश की स्थापना करें। सबसे पहले चावल से अष्टदल कमल बना लें। अब एक कलश में शुद्ध जल भरें और उसी में थोड़ा गंगा जल भर लें। उसमें एक सिक्का, सुपारी, हल्दी की गांठ और फूल डालकर उसके ऊपर पांच पल्लव रखकर नारियल स्थापित कर दें। नारियल में मौली लपेट लें और कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें। कलश के मुख में भी मौली बांध लें। दोस्तों, इसके बाद आप गणेश जी की विधिवत पूजा अर्चना करें। सर्वप्रथम गणेश जी को तिलक करें, अक्षत अर्पित करें, फूल माला चढ़ाएं। साथ ही गणेश जी की प्रिय दूर्वा भी अवश्य अर्पित करें। और इस दिन नैवेद्य में तिल और गुड़ से बने हुए लड्डू, ईख, शकरकंद, अमरूद, गुड़, गन्ना और घी आदि का भोग लगाया जाता है।
फिर धूप दीप जलाएं और गणेश जी के मंत्रों का जाप करें। दोस्तों, कहीं कहीं इस दिन तिलकुट का बकरा भी बनाया जाता है या तिलकुट का पहाड़ बनाते हैं और पूजा करने के बाद इस तिलकुट के बकरे की गर्दन घर का कोई बच्चा काट देता है। इसके बाद आप ओम गंगनपतये नमः का एक माला जाप करें। साथ ही सकट चौथ व्रत की कथा जरूर सुनें। अब आप गणेश जी की आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। फिर इसके बाद जब चंद्रमा निकल आए तो चंद्रमा के पूजा की तैयारी करें। आप सबसे पहले चंद्रमा को अर्घ अर्पित करें। इसके लिए एक लोटे में जल भरें और उसमें कच्चा दूध मिला लें। जल अर्पित करने के बाद चंद्रमा को धूप दीप दिखाएं, तिल गुड़ का भोग अर्पित करें और उनसे हाथ जोड़कर आशीर्वाद लें और घर परिवार की खुशहाली की कामना करें। फिर इसके बाद प्रसाद खाकर अपने व्रत का पारण करें। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।